Regional Institute of Corporation Management की तरफ से आज कोफ़ड़ा के DC office में एक बेदारी program का इनिकात किया गया इस मोके पर cooperative societies के मुलाजमिंग के एलावा मुक्तलिफ सिकीमू से जुड़े लोगों ने शिर्कत की program में नई सिकीमू की अमलावरी और बड़ावा देने पर जोर दिया गया प्रोग्रमें एस्टेन रेजिस्टरार्स के लवा cooperative managers ने शिर्कत करके cooperative societies के बारे में जन का रही थी बाद में RICM के प्रोफेसर वेंजिका अंकुर शर्मा ने मीडिया से बात करते हुए कहा cooperative management in Chandigarh से आई हुँ, मैं यहाँ पर इसलिए थी कि हम cooperative के बारे में सब जादा सब को तर्भीयत कर सके सब को education कर सके awareness spread कर सके और सरकार के जो नए initiative है परच्पन नए initiative सरकार ने निकाले है उसके बारे में PECS के मेंबर को, Primary Agriculture Cooperative Society के मेंबर को बता सके के और किस तरीके से अपने नया बिजनस कर सकते हैं यहाँ पर आके हमें बहुत जाद अच्छा लगा, बहुत जाद अच्छा से सवागत किया आराइसम के हावाले से में यह बताना चाहती हूं कि हमारा बेसिक काम है सबको ट्रेनिंग प्रवाइड करना मैंने बहुत और जगा गई पंजाब के हर्याना के हिमाचर प्रदेश से मुझे यहाँ पर लोगों को में को एहसास हुआ कि यूथ नी जो हमारे थोड़ा सभी एल्डर्ली भी है उनको भी बहुत नौलेज है सबसे पहला तो यह जो मेरा पर्सनल फेवरिट स्कीम है वो यह है कि बहुत सार अनाज हमारे देश में खराब हो जाता तो सरकार कहती है कि कोपरेटव सोसाइटी जो है बड़े-बड़े वेर्हाउसे खोले वो जो कोपरेटिव के अंडर डिरेक्ली आते हूं दूसरा एल पी जी के डिस्ट्रिबूशन शिप ले सकते हैं जन और शदी केंद्र के हम जो है दवाईयां बेचेंगे और दस परसंट मतलब जो अभी सो रुपे के दिवाई है वो दस रुपे में मिला करेगी और डि अवलाद जोड़ू के लिए उमेद की वाहिद के रदू